नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका STUDY FOR CIVIL SERVICES में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। YOUTUBE में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free TELEGRAM चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। STUDY FOR CIVIL SERVICES का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, STUDY FOR CIVIL dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए।
तो STUDY FOR CIVIL SERVICES में आप लोगों का बेहद स्वागत है। आज हम bpsc के लिए एक pre full mock test number 10 को डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले देखिए, हाँ, टेस्ट नंबर 9 का वीडियो अपलोड हो चुका है, टेस्ट नंबर 8 का भी वीडियो अपलोड हो चुका है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो उसको जरूर देख लीजिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले देखिए, अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। यहाँ पर हमारे द्वारा काफ़ी सारे पिक्चर्स, पीडीएफ जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है वो शेयर किए जाते हैं और ये कम्प्लीटली फ्री है। इसके अलावा देखिए, अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको ज़रूर कर लीजिएगा। इसी तरह के टेस्ट डिस्कशन हमारे चैनल पर फ्रीली हमेशा से उपलब्ध रहे हैं और आगे भी उपलब्ध होते रहेंगे। देखिए, किसी भी एग्जाम की जो सफलता होती है वो पढ़ने के साथ साथ इस बात पर बहुत निर्भर करती है कि कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपने सॉल्व किए हैं। प्रैक्टिस करने से क्या होता है, आपके माइंड को वो पैटर्न की आदत हो जाती है, क्वेश्चंस को सॉल्व करने की एक हैबिट हो जाती है, तो जिसकी वजह से एग्जाम में क्या होता है, आप बड़े आसानी से स्वाभाविक रूप से पेपर को सॉल्व कर पाते हैं। अगर आपने इसे पढ़ा होता है और क्वेश्चंस नहीं डिस्कस किए होते हैं तो क्या होता है, फैक्ट्स को भूलने लगते हैं। तो फैक्ट्स याद रखने का एक सबसे अच्छा तरीका है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट को सॉल्व कीजिए और जो टेस्ट के डिस्कशन वीडियोस हैं इनको आप देखिए। तो क्वेश्चन, उसका आंसर, उसकी एक्सप्लेनेशन, इससे क्या होता है, आपको एक साथ चार ऑप्शन के बारे में जानकारी मिलती है और जो है आपको चार फैक्ट पता चलते हैं। तो इससे आपको क्या है, चार क्वेश्चन सॉल्व करने में मदद मिलेगी, ये हम कह सकते हैं। तो ध्यान से वीडियोस को सुनिए, ठीक है, और इनको जो है टाइम टू टाइम रिवाइज भी करते रहिए। इसके अलावा देखिए, हमारे द्वारा पेड ग्रुप्स भी चलाए जा रहे हैं जो आपकी तैयारी के लिए वन स्टॉप सॉल्यूशन का काम करते हैं। एक बार आप इन ग्रुप को ज्वाइन कर लेते हैं तो कंप्लीटली हम लोगों की जिम्मेदारी हो जाती है कि आपको सारा कंटेंट प्रोवाइड कराया जाए जो भी आपके एग्जाम के लिए ज़रूरी है। तो इन ग्रुप से जुड़ने के लिए देखिए, इन दिए गए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी सभी डिटेल्स दी गई हैं, आप वहां पर भी जा सकते हैं, ठीक है। इन नंबर पर संपर्क करके अगर किसी प्रकार की आपकी कोई क्वेरी है तो उनके बारे में भी आप पता कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। हमारा जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो मॉडर्न हिस्ट्री से है।
पूछा गया है प्रथम अधिवेशन जो गाँव में हुआ था उसके बारे में आपको जो है गलत विकल्प का चयन करना है। यानी कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का वो अधिवेशन जो पहली बार गाँव में हुआ था उससे रिलेटेड कुछ फैक्ट्स दिए गए हैं, आपको जो है गलत विकल्प का चयन करना है। ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 52 वाला अधिवेशन था, तो गलत बात है, ये 51 अधिवेशन था। यह 1937 में आयोजित किया गया था, ये बात ठीक है। यह फिरोजपुर में आयोजित किया गया था, ये भी बात ठीक है। इसकी अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू ने की थी, ये भी बात ठीक है। तो यहाँ से देखिए जो आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा। देखिए ये अधिवेशन इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि माना जाता है कि कांग्रेस के विजन में एक चेंज हुआ यहाँ पर, और शहरी और मध्य वर्ग से निकलकर कांग्रेस ने जो है ग्रामीण आबादी की शक्ति को यानी कि जनशक्ति को पहचाना, और इसलिए जो है ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। ध्यान रखिएगा फिफ्टी फर्स्ट यानी कि इक्यावनवा ये अधिवेशन था, 1937 में हुआ था, फिरोजपुर में हुआ था, अध्यक्षता की थी इसकी पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन से संबंधित गलत विकल्प का चयन करना है। वो वाला अधिवेशन जब प्रथम भारतीय महिला जो है अध्यक्ष बनी थी, यानी कि पहले आपने एक जो अधिवेशन गाँव में हुआ था इसके बारे में प्रश्न हल किया, इस बार हम उस अधिवेशन के बारे में बात कर रहे हैं जिसकी जो अध्यक्ष है पहली बार कोई महिला बनी थी। ये देखिए इकतालीसवां अधिवेशन था, सही बात है। इसका आयोजन 1924 में किया गया था, ये गलत हो जाएगा क्योंकि इसका जो आयोजन किया गया था वो 1925 में किया गया था। ठीक है, कानपुर में आयोजित किया गया था, ये भी ठीक है। अध्यक्षता सरोजिनी नायडू ने की थी, ये भी बात ठीक है। तो यहाँ से आपको एक बात और पता चलती है कि पहली भारतीय महिला अध्यक्ष कौन रही है कांग्रेस की, तो सरोजिनी नायडू रही है। अच्छा, इस क्वेश्चन में एक चीज ध्यान रखिएगा, हम जो बात कर रहे हैं प्रथम भारतीय महिला की बात कर रहे हैं, इसका मतलब ये पहली महिला अध्यक्ष नहीं है, वो कोई और हो सकते हैं, लेकिन इंडियन वुमेन प्रेसिडेंट की अगर बात करें तो ये फैक्ट्स जो है सही साबित होते हैं। रिवाइज कर लेते हैं। प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष जो रही थी उस सत्र के बारे में 41वां ये अधिवेशन था, 1925 में हुआ था, कानपुर में हुआ था, श्रीमती सरोजिनी नायडू जो है इसकी अध्यक्ष बनी थी। ठीक है, तो हमारा जो आंसर है बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए पूछा गया है कुछ समाचार पत्र दिए गए हैं, मैगजीन दी गई है, इनमें से सबसे पहले कौन प्रकाशित हुआ था, तो हमें डेट पता होनी चाहिए सबकी। जो सोम प्रकाश साप्ताहिक समाचार पत्र था, देखिए ये प्रकाशित हुआ था 1858 से। ठीक है, इसके बाद देखिए इंडियन मिरर समाचार पत्र तो 1862, इसके बाद अमृत बाजार पत्रिका समाचार पत्र तो ये हो गया आपका 1868, इसके बाद तहजीब उल अखलाक पत्रिका, ठीक है, तो ये 1871। ठीक है, अब यहाँ से देख लीजिए कि सबसे पहले कौन प्रकाशित हुआ तो, तो जो सी है ये आपका आंसर हो जाएगा। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। गलत विकल्प आपको बताना है, कुछ न्यूज़पेपर के बारे में दिया गया है, ठीक है, और उनसे संबंधित जो व्यक्तित्व थे उनके बारे में बताया गया है। इंडियन ओपिनियन अखबार एम के गांधी, सही बात है।
सुधार समाचार पत्र गोपाल गणेश आगरकर, ये भी ठीक है। इंडिपेंडेंट समाचार पत्र मोतीलाल नेहरू, ये भी ठीक है। इंडियन मिरर अखबार देवेंद्र नाथ टैगोर, ये भी ठीक है। क्योंकि सभी फैक्ट्स ठीक है तो ई हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। पूछा गया है इनमें से किसका गठन 1927 के बाद किया गया था। ठीक है, तो देखिए अब इनकी एक एक करके डेट जान लेते हैं। एचिनसन जो आयोग है ये 1886 में आया था। ठीक है, बटलर समिति 1927 आप सभी को पता होगा। साइमन आयोग आप सभी को पता होगा 1927 और लिनलिथगो आयोग तो 1928। अब क्योंकि 1927 के बाद पूछा गया है तो डी जो है आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किस आयोग की स्थापना शिक्षा पर विकास के लिए यानी कि एजुकेशन डेवलपमेंट के लिए की गई थी। तो देखिए जो सार्जेंट आयोग था, दरअसल इसका जो एस्टैब्लिशमेंट हुआ था वो डेवलपमेंट ऑन एजुकेशन, शिक्षा के विकास पर हुआ था। सी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक की बात करते हैं, कौन सा वो युद्ध था जहाँ पर बाबर ने राणा सांगा को हराया था और ये युद्ध कब लड़ा गया था ये आपको बताना है। तो देखिए जो खानवा का युद्ध है जो कि 1527 में हुआ था, इसमें दरअसल बाबर ने राणा सांगा को हराया था, तो डी आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कुछ युद्ध दिए गए हैं और किसने किसको हराया था ये स्टेटमेंट दी हुई है, आपको सही विकल्प का चयन जो है करना है। ठीक है, घाघरा का युद्ध, तो यहाँ पर देखिए बाबर ने अफगानों को हराया था, ध्यान रखिएगा। ठीक है, कन्नौज का युद्ध तो शेर शाह ने हुमायूं को हराया था। पानीपत के द्वितीय युद्ध की अगर बात करें तो यहाँ पर देखिए अकबर ने हेमू को जो है हराया था। चौसा का युद्ध जो है तो शेर शाह ने यहाँ पर हुमायूं को जो है हराया था, ये ठीक हो जाएगा। सही विकल्प पूछा हुआ है, बी आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कुछ युद्ध दिए गए हैं, उनसे संबंधित सन दिए गए, ईयर दिए गए हैं, आपको जो है गलत विकल्प का चयन करना है। तालीकोटा का युद्ध ये देखिए आपका हुआ 1565 में। हल्दी घाटी का युद्ध 1576 सही बात है। प्लासी का युद्ध तो 1757 ये भी ठीक है। वांडीवाश का युद्ध 1760 ये भी ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा आपका, ए हो जाएगा। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कुछ राजवंश दिए गए हैं, उनके संस्थापक दिए गए हैं, आपको सही विकल्प का चयन करना है। ठीक है, तो वाकाटक राजवंश इसकी जो स्थापना की थी देखिए विंध्य शक्ति ने की थी। हुण राजवंश तो तोरमाण जो है इसके संस्थापक थे। ठीक है, पांड्य राजवंश तो नेडियोन इसके संस्थापक थे और वर्धन राजवंश पुष्यभूति इसके संस्थापक थे। तो सी यहाँ से आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पूछा गया है द्वार समुद्र इनमें से किस राजवंश की राजधानी थी? तो दरअसल होयसल राजवंश की जो है द्वार समुद्र राजधानी थी। फिर पूछा गया है कि देवगिरी किस राजवंश की राजधानी थी? तो ये देखिए यादव वंश की थी। ठीक है, तो यहाँ से जो आंसर है कौन सा हो जाएगा, डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कुछ राजवंश दिए गए हैं, उनकी राजधानियाँ दी गई हैं। ठीक है, आपको जो है सही विकल्प का चयन करना है। तो गढ़वाल गहड़वाल इसको बोलते हैं, गहड़वाल वंश राजधानी थी इसकी कन्नौज, ठीक है। उसके बाद देखिए कलचुरी वंश, तो इसकी जो राजधानी थी त्रिपुरी। उसके बाद सालू वंश, इसकी राजधानी विजयनगर थी। परमार वंश की राजधानी देखिए धारानगरी थी, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जो हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम था ये किस गवर्नर जनरल के टाइम में पेश किया गया था? देखिए 1856 में ये अधिनियम आया था और इस टाइम पे जो गवर्नर जनरल थे वो थे लॉर्ड कैनिंग। उसके बाद पूछा गया है कि किस शासनकाल के दौरान नेटिव मैरिज अधिनियम आया था? ये आया था 1872 में, और इस टाइम पे जो गवर्नर जनरल थे, ठीक है, वो थे कौन? नॉर्थ ब्रुक, ठीक है। तो यहाँ से जो हमारा आंसर है वो डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सही विकल्प का आपको चयन करना है। कुछ एक्ट्स दिए गए हैं, कुछ घटनाएं दी गई हैं, उस टाइम पे कौन जो है शासक थे ये आपसे पूछा गया है। ब्रिटिश इंडिया की ये बात चल रही है। एज ऑफ कंसेंट एक्ट, तो ये देखिए लॉर्ड लैंसडाउन के टाइम पर आया था। शारदा अधिनियम लॉर्ड इरविन के टाइम पर आया था। शिशुओं की हत्या पर रोक लॉर्ड वेलेजली के टाइम पर ही लगी थी, सही बात है। और सती प्रथा पर प्रतिबंध ये लॉर्ड विलियम बेंटिक के टाइम पर हुआ था। तो सी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कुछ आंदोलन दिए गए हैं, उससे संबंधित स्थान दिए गए हैं। तो पहला देखिए दार उल उलम आंदोलन, तो देखिए सहारनपुर तो ठीक है लेकिन मिर्जापुर गलत है। दरअसल ये सहारनपुर जो कि उत्तर प्रदेश में है और देवबंद यहाँ पर हुआ था, ठीक है। नदवातुल उलेमा आंदोलन तो ये लखनऊ में हुआ था, सही बात है। फरीजी आंदोलन तो ये देखिए फरीदपुर में हुआ था, बंगाल में है ये। और जो तायूनी आंदोलन है ये देखिए ढाका में हुआ था, ठीक है। तो यहाँ से जो हमारा आंसर है वो हो जाएगा आपका बी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बुद्धू भगत ये दरअसल किस विद्रोह के प्रमुख नेता थे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए जो कोल विद्रोह था उसके प्रमुख नेता ये थे, और ये क्षेत्र किस जो कौन सा क्षेत्र है वो इस विद्रोह से संबंधित नहीं है। तो हम जान लेते हैं किस किस एरिया का जो संबंध है वो इस विद्रोह से है। तो देखिए रांची, सिंहभूम, हजारीबाग और पलामू वो दरअसल हमारे इस विद्रोह से संबंधित है। तो यहाँ से जो हमारा आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए, क्योंकि मयूरभंज का नाम मैंने नहीं लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पूछा गया है कौन से दो प्रमुख नेता थे जो पबना विद्रोह से संबंधित थे। तो देखिए इस विद्रोह के जो दो प्रमुख नेता थे उनका नाम था ईशान चंद्र और शंभूपाल। तो डी जो है आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, कुछ नेता दिए गए हैं और उनसे संबंधित स्मारक दिए गए हैं, आपको जो है सही विकल्प का चयन करना है। जगजीवन राम, तो समता स्थल देखिए इनका था, ठीक है। ज्ञानी जैल सिंह एकता स्थल है। मोरारजी देसाई अभ्यघाट सही बात है। शंकर दयाल शर्मा तो कर्म भूमि हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से आपका सी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए कुछ लोकप्रिय नाम दिए गए हैं व्यक्तित्व के और फिर उनके वास्तविक नाम दिए गए हैं। गलत विकल्प का चयन आपको करना है। ये जो सही विकल्प और गलत विकल्प रहता है ना, इसको बड़ा ध्यान से पढ़ा कीजिए, क्योंकि इसकी वजह से कई बार आता हुआ प्रश्न भी गलत हो जाता है। तो देखिए वाल्मीकि, इनका वास्तविक नाम क्या था? रत्नाकर, सही बात है। रामकृष्ण परमहंस, इनको देखिए गदाधर चट्टोपाध्याय, यही नाम इनका रियल था। स्वामी विवेकानंद आसान है, नरेंद्र नाथ दत्ता। तानसेन, तो तानसेन का नाम देखिए था रामतनु पांडे। महेश दास जो है ये बीरबल का नाम था। ठीक है, तो यहाँ से जो हमारा आंसर है डी हो जाएगा, क्योंकि बाकी सभी सही हैं। इस बार देखिए सही विकल्प आपसे पूछा गया है, महत्वपूर्ण व्यक्तित्व दिए गए हैं, उनके नाम हैं, उनके उपनाम आपको बताने हैं। तो चितरंजन दास देशबंधु आसान है। चार्ल्स फ्रीर एंड्रयूज, इनको देखिए देशबंधु कहा जाता था। ठीक है, सॉरी दीनबंधु कहा जाता था। जयप्रकाश नारायण, इनको लोकनायक कहते थे, आसान है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इनको अजात शत्रु कहते थे, है ना। ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग फैक्ट है, इसको ध्यान रखिएगा। तो जो आंसर है वो हमारा ए हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि काकतीय राजवंश के शासनकाल में बनाए गए दो मंदिर, इनके नाम आपको बताने हैं। देखिए दोनों ही मंदिर बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। हजार खंबा मंदिर और रामप्पा का मंदिर दोनों ही देखिए काकतीय राजवंश के टाइम पर बनाए गए हैं। ठीक है, तो यहाँ से आपका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि सही विकल्प का आपको चयन करना है। कानून जो आए थे और कौन से गवर्नर जनरल या वायरस वायसराय उनके टाइम पे थे, ये आपको बताना है। साइमन कमीशन कब आया? जब लॉर्ड इरविन थे। ठीक है, हिंदू महिला संपत्ति कानून तो लॉर्ड ऑकलैंड के टाइम पे आया, सही बात है। अगस्त घोषणा, तो ये तो आसान है, बहुत बार हम पढ़ते हैं, लिनलिथगो ने ये की थी। ठीक है, उसके बाद देखिए कैबिनेट मिशन योजना, ये भी हमें पता है लॉर्ड वेवेल है इसका आंसर, तो इसीलिए जो ऑप्शन हमारा बी है ये हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, 23 क्वेश्चन, सही विकल्प का जो है आपको चयन करना है। कुछ समितियां दी गई हैं, ठीक है, उनसे संबंधित व्यक्तित्व दिए गए हैं। आत्म उन्नति समिति, इससे रिलेटेड थे विपिन बिहारी गांगुली। अनुशीलन समिति, इससे रिलेटेड थे ज्ञानेंद्र नाथ बोस। भारत नौजवान सभा आसान है, भगत सिंह इससे संबंधित थे। और स्वदेश बांधव समिति अश्विनी कुमार दत्त, हमने पहले भी पढ़ा था। तो यहाँ से देखिए डी हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। कुछ आंदोलन है और उनके जो स्थल है, आपको गलत विकल्प का चयन यहाँ पर करना है। सत्य शोधक आंदोलन महाराष्ट्र, सही बात है। नायर आंदोलन केरल, ये भी ठीक है। जस्टिस पार्टी आंदोलन मद्रास, ये भी ठीक है। आत्मसम्मान आंदोलन तमिलनाडु, ये भी ठीक है। यहाँ से आंसर क्या हो जाएगा आपका, ई हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए प्राचीन नाम दिए गए हैं, आधुनिक नाम दिए गए हैं, आपको सही विकल्प का चयन जो है करना है। उत्तरी गुजरात को देखिए आर्नत कहा जाता था, ठीक है, तो ये गलत हो जाएगा।
अहिच्छत्र, ये देखिए रामनगर बरेली को ही कहा जाता था, सही बात है। कंडेल वोल्लू, ये देखिए कुरनूल को कहा जाता था, ठीक है। और जो कण्व वेणा है ये दरअसल कृष्णा नदी को कहा जाता था, ठीक है, यानी कि ये आपस में क्या है, इंटरचेंज है। तो यहाँ से जो हमारा सही आंसर है वो हो जाएगा बी, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिए कुछ भारतीय नाम दिए गए हैं, उनके यूनानी नाम दिए गए हैं, आपको क्या करना है, सही विकल्प का चयन करना है। तो हिंद महागर, महासागर को एरिथ्रियन कहा जाता था, ये एकदम सही बात है, ठीक है। आ, उसके बाद देखिए कांधार, कांधार को दरअसल आर्कोसिया यूनानी भाषा में कहते हैं। अगर काबुल की बात करूं तो देखिए काबुल को पेरोपनिसडाई ये कहते हैं, ठीक है, और मालाबार को लिमरिका कहते हैं, ठीक है, ये इस तरीके से हो जाएगा। तो यहाँ पे जो हमारा ए है वो राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखिए कुछ नगर दिए गए हैं, उनके संस्थापकों के नाम दिए गए हैं, आपको सही विकल्प का चयन करना है। मान्य खेत की जो स्थापना की थी अमोघ वृक्ष ने जो है की थी, ठीक है। उसके बाद परिहासपुर, इसकी जो स्थापना की थी वो ललितादित्य ने की थी। वातापी की जो है पुलकेशिन प्रथम ने की थी और गंगई कोण चोलपुरम ये राजेंद्र प्रथम ने किया था, जो वो दरअसल नॉर्थ इंडिया के राजाओं तक चढ़ाई करने आ पहुँचे थे, ठीक है। तो यहाँ से जो हमारा सही आंसर है कौन सा हो जाएगा, सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कुछ नदी दी गई है, उन पर स्थित स्थलों के नाम दिए गए हैं, सही विकल्प का चयन करना है। तो देखिए चंद्रप्रभा नदी यहाँ पर है ककरोइया, ठीक है। कृष्णा नदी तो यहाँ पर है अमरावती, चंबल नदी तो यहाँ पर देखिए नागदा है, और पूर्ण भवा नदी तो ये देखिए बानगढ़ है, ठीक है। तो इसका मतलब डी हमारा क्या है, सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। 29 प्रमुख स्थल दिए गए हैं और उनके उत्खननकर्ता जो है दिए गए हैं, यानी कि उनको एक्सावेटर जो थे उनके नाम दिए गए हैं। कुचाई तो ये देखिए बी के थापर है इससे, भीम बेटका तो विष्णु वाकणकर है, ये बात बिल्कुल ठीक है। हुलास, हुलास की देखिए के एन दीक्षित है और जखेड़ा तो एम एन शाही, ठीक है। यहाँ से बी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, उपाधियाँ दी गई हैं और संबंधित शासक दिए गए हैं, मतलब जिन शासकों के नाम आपको दिए गए हैं आपको बताना है उसमें से किस शासक की कौन सी उपाधि थी, सही विकल्प का जो है चयन आपको करना है। तो देखिए नरेंद्र गुप्त, ठीक है, इनकी जो ये किस शासक से संबंधित उपाधि है, शशांक से। पल्लव मल ये नंदी वर्मन द्वितीय को दरअसल कहा जाता था, ठीक है। वातापी कोंडा तो ये नरसिंह वर्मन प्रथम को कहा जाता था, और जो विचित्र चित्र थे वो महेंद्र वर्मन प्रथम को जो है कहा जाता था। तो यहाँ से ए आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं थर्टी वन। देखिए क्वेश्चन में अशोक के जो लघु शिलालेख थे उससे रिलेटेड कुछ फैक्ट्स दिए गए हैं, शिलालेख का नाम है और अवस्थिति है, आपको जो है सही विकल्प का चयन करना है, ठीक है। रूपनाथ ये कहाँ से मिला है, तो ये देखिए मध्य प्रदेश के जबलपुर जिले से मिला है, एमपी है इसका आंसर।
सहसाराम तो हम सबको ही पता है बिहार का जो शाहबाद जिला है वहां से ही मिला है। ब्रह्मगिरी कर्नाटक, ये सही है। कहाँ पे? मैसूर का जो चित्र दुर्ग जिला है, ठीक है। और उसके बाद जंटिंग रामेश्वर, तो ये देखिए कर्नाटक से मिला है, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम सही ऑप्शन की बात करें तो सी हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, गलत विकल्प का चयन करना है। अकबर द्वारा जो राज्य जीते गए थे वो किस ईयर में जीते गए ये दिया गया है। तो देखिए बीकानेर 1570 सही बात है, जैसलमेर 1570, मारवाड़ पंद्रह सॉरी 1570 सही बता रही हूं मैं हालांकि। कलिंजर देखिए तो ये हो जाएगा 1569, एक साल पहले, ठीक है। तो यही जो है आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए युद्ध हुए हैं, इन युद्धों में कौन विजेता हुआ था इसके बारे में आपको बताना है, ठीक है। क्या करना है, गलत विकल्प का चयन आपको करना है। सेमल के युद्ध में देखिए शेरशाह सूरी ही विजा, विजेता हुए थे। तल्लीकोटा का युग, युद्ध तो दक्कन के सल्तनत, हल्दी घाटी का युग, युद्ध जो है महाराणा प्रताप। स्वाली के युद्ध में देखिए ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो है विजेता हुई थी, ना कि पुर्तगाली। डी इसका आंसर हो जाएगा। फिर देखिए पूछा गया है कि इनमें से कौन सी घेराबंदी 18वीं शताब्दी में नहीं की गई थी, यानी कि चार में से तीन ऐसी हैं जिनको 18वीं शताब्दी में किया गया था और एक नहीं है, जान लेते हैं। तो देखिए गुरुमकोंडा की घेराबंदी ये 1791 में की गई थी। मलकंद की घेराबंदी तो 1897 में की गई थी। कोप्पल की घेराबंदी ये देखिए कब की गई थी, 1791 में। और नंदी दुर्ग की जो घेराबंदी थी ये भी 1791 में की थी। आप देख रहे हैं यहाँ से जो 1897 है ये 19वीं शताब्दी की है, तो यही जो है आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए ऋग्वेद के कुछ मंडल दिए गए हैं, उनके रचयिता दिए गए हैं, आपको सही विकल्प का चयन करना है। जो ऋग्वेद का द्वितीय मंडल था इसकी जो रचना की थी वो दरअसल गृत्समद इन्होंने की थी। तृतीय मंडल की रचना देखिए विश्वामित्र ने की थी, चतुर्थ की वामदेव और षष्ठम जो है उसकी भारद्वाज ने की थी। यहाँ से जो आंसर हो जाएगा आपका ये हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए गलत विकल्प का चयन करना है, कुछ नेशनल पार्क दिए गए हैं, उनकी अवस्थिति दी गई है, ठीक है। तो देखिए महावीर हरिना वनस्थली नेशनल पार्क ये तेलंगाना में है। सिंबल बारा राष्ट्रीय उद्यान हिमाचल प्रदेश में है। राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान आंध्र प्रदेश में है। मथिकेट्टन शोला राष्ट्रीय उद्यान ये देखिए केरल में है, ठीक है। तो ये तमिलनाडु गलत आंसर हो जाएगा, इसीलिए जो है ए हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इस बार देखिए कुछ आपको क्या है बर्ड सेंचुरीज पक्षी अभ्यारण्य दिए गए हैं और उनकी अवस्थिति दी गई है, आपको क्या है गलत विकल्प का चयन करना है।
ओखला पक्षी अभ्यारण्य दिल्ली यूपी, सही बात है। नीलापट्टू तो ये भी देखिए आंध्र प्रदेश, सही बात है। घटप्रभा ये कर्नाटक में है, ये भी ठीक है। मायानी जो बर्ड सेंचुरी है ये दरअसल महाराष्ट्र में है, तो ये आपका आंसर गलत हो जाएगा, इसीलिए जो ऑप्शन नंबर डी है ये हमारा फाइनल आंसर निकल कर आ जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 38 पूछा गया है कि कौन सा एलिफेंट रिजर्व जो है वो ब्रह्मगिरी नीलगिरी पूर्वी घाट परिदृश्य यानी कि जो लैंडस्केप आता है इसके अंतर्गत नहीं आता। तो देखिए जो चारों दिए गए हैं ना, ये चारों ही चारों ब्रह्मगिरी नीलगिरी पूर्वी घाट जो लैंडस्केप बनता है उसके अंतर्गत आते हैं। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस यूपीएससी में भी इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते रहे हैं और अब यूपीपीसीएस का भी पैटर्न कुछ इस तरीके से बदल रहा है। ठीक है, तो Wayanad elephant reserve, Nilambur elephant reserve, Coimbatore elephant reserve, Royal elephant reserve, ये चारों ही आते हैं, इसलिए हमारा ई ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, गलत विकल्प आपको बताना है। ठीक है, गहिर माथा ये क्या है, एक समुद्री अभ्यारण्य है, मराइन सेंचुरी है, सही बात है। फुदम ये भी एक मराइन सेंचुरी है। मन्नार की खाड़ी ये देखिए एक समुद्री राष्ट्रीय उद्यान है, यानी कि एक मराइन नेशनल पार्क है। कृष्णा तो एक समुद्री अभ्यारण्य है, तो यहाँ से सी जो है आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए यूनेस्को सांस्कृतिक विश्व धरोहर स्थल, इसमें धोलावीरा, काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर और जयपुर शहर को अधिसूचित किया गया। आपको बताना है इनको कब कब अधिसूचित जो है किया गया है। ठीक है, धोलावीरा को 2021 में, काकतीय रुद्रेश्वर रामप्पा मंदिर जिसको बोला जाता है, जो मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले भी पढ़ा है, ये भी 2021 में। जयपुर का शहर देखिए 2020 में, दो इक्कीस में है, एक बीस में है, यहाँ से आंसर निकल जाएगा आपका बी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। त्रिपुरा की विधानसभा में अनुसूचित जनजाति के लिए जो शेड्यूल्ड ट्राइब हैं, इनकी सीटों के आरक्षण के प्रावधान, इससे संबंधित सही विकल्प का जो है चयन आपको करना है। ठीक है, तो यहाँ से आप देखेंगे तो जो हमारा बहत्तरवां संशोधन अधिनियम 1992 है, ये त्रिपुरा की विधानसभा में अनुसूचित जनजाति के लिए सीटों के आरक्षण का प्रावधान करता है। तो बी जो है हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि देखिए नीचे एक स्टेटमेंट दी गई है, आपको जो है इस स्टेटमेंट से संबंधित सही विकल्प का चयन करना है। गोवा, दमन और दीव इस संवैधानिक संशोधन के अंतर्गत भारतीय संघ में जो है शामिल हो गए थे। आपको बताना है वो कौन सा संशोधन था। तो देखिए बारहवां संशोधन अधिनियम 1962 वो यही था और यही जो है हमारा आंसर हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि भाई कौन सा वो अनुच्छेद है जहाँ पर असम राज्य के संबंध में विशेष प्रावधान दिए गए हैं। तो देखिए जो हमारा 371 ए है ये तो नागालैंड से रिलेटेड है।
371 जो बी है ये हमारा असम से रिलेटेड है और जो हमारा 371 एच है ये अरुणाचल प्रदेश से रिलेटेड है और यही नेक्स्ट पूछा गया है कि अरुणाचल प्रदेश राज्य के संबंध में प्रावधान। तो अगर यहाँ से हम अपना आंसर निकालेंगे तो सी जो है हमारा आंसर हो जाएगा। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए कौन सा आर्टिकल यूज होता है? आर्टिकल नंबर 50। और आर्टिकल नंबर 51 किस लिए यूज होता है? जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव के बीच में सेपरेशन रखा जाएगा। ठीक है, नागरिकों के लिए समान नागरिक संहिता, तो आर्टिकल नंबर 44। वहीं पंचायती राज के लिए कौन सा आता है? आर्टिकल 40 आता है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, ये इस तरह के आर्टिकल जो है पूछ लिए जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ विशेषताएं, कैरेक्टरिस्टिक्स ली गई हैं, ये कहाँ से ली गई हैं, किस कॉन्स्टिट्यूशन से ली गई हैं, इसके बारे में कुछ दिया गया है, आपको सही विकल्प का चयन जो है करना है। द्विसदनवाद यानी कि बाइकैमरलिज्म है, ये कहाँ से लिया है? तो ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से, सही बात है। सशक्त केंद्र के साथ संघीय व्यवस्था, ठीक है, ये कहाँ से लिया गया है? ये कनाडा के संविधान से लिया गया है। ठीक है, न्यायपालिका की स्वतंत्रता अमेरिका से लिया गया है और राष्ट्रपति की निर्वाचन जो पद्धति है ये आयरिश संविधान से ली गई है। तो देखिए यहाँ पर क्योंकि सही विकल्प पूछा गया है तो ए हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। कुछ अनुच्छेद दिए गए हैं, कौन सी अनुसूची किस अनुच्छेद से संबंधित है ये आपसे पूछा गया है। सातवीं अनुसूची 246 से रिलेटेड है, सही बात है। नौवीं अनुसूची अनुच्छेद इकतीस बी, ये ठीक है। ग्यारहवीं अनुसूची दो सौ तिरालीस छह जिसको 243 जी बोलेंगे, और बारहवीं अनुसूची 243 ब जिसको 243 डब्ल्यू बोलेंगे। क्योंकि सभी ठीक हैं तो ई हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन के कुछ पार्ट्स दिए गए हैं, वो पार्ट्स या वो भाग किससे रिलेटेड है ये आपको बताना है। तो अगर देखिए जो संघ राज्य क्षेत्र है ये दरअसल भाग आठ से संबंधित है। ठीक है, मैं रोमन लिपि का यूज नहीं कर रही हूँ, मैं सिंपल जो इंटरनेशनल हमारे अंक होते हैं वही बता रही हूँ। पंचायतें तो भाग नौ, ठीक है, नगर पालिकाएं तो ये देखिए नाइन्थ ए से संबंधित है। ठीक है, उसके बाद अनुसूचित और जनजातीय क्षेत्र तो ये हमारा जो भाग दस है उससे संबंधित है। तो यहाँ से देखिए जो ऑप्शन नंबर बी है ये हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नर्मदा जल विवाद न्यायाधिकरण, इसका गठन कब किया गया? देखिए भारत देश में नदियों का विवाद एक बड़ी भारी समस्या है और क्योंकि सूखा धीरे-धीरे होता जा रहा है, नदियों में पानी कम हो रहा है और हर राज्य जो है अपनी एग्रीकल्चर की वजह से इरिगेशन पर बहुत भयंकर रूप से डिपेंड करता है। तो नदियों के विवाद बहुत ज्यादा सामने आ रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट इन पर वर्डिक्ट भी दे रही है, बहुत सारे न्यायाधिकरण भी स्टैब्लिश किए जा रहे हैं, लेकिन फिर भी कुछ खास समाधान होता हुआ नहीं दिख रहा है। लेकिन क्योंकि ये लगातार चर्चा में बने रहते हैं तो इसलिए आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ठीक है, तो इसका गठन कब किया गया था? तो ये देखिए 1969 में नर्मदा जो जल विवाद न्यायाधिकरण है इसका गठन किया गया था।
अच्छा, पूछा गया है कौन सा राज्य इस जल विवाद न्यायाधिकरण के अंदर नहीं आता, तो हम जान लेते हैं कौन कौन सा आता है। तो राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र आता है। तो यहाँ से जो ऑप्शन है वो ए हमारा सही हो जाएगा। I am sorry, क्योंकि राजस्थान तो आता है, तो यहाँ से हमारा जो ऑप्शन ई है ये जो है आंसर हो जाएगा, क्योंकि बाकी के जो चार हैं ये तो आते ही हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। पूछा गया है कि सही विकल्प का आपको चयन करना है, कुछ आर्टिकल्स दिए गए हैं, उनका सब्जेक्ट दिया गया है। तो देखिए अनुच्छेद 124 ये दरअसल सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना और गठन से संबंधित है। अनुच्छेद 124 ए ये राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग, ठीक है, नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन से संबंधित है। 124 ग जिसको 124 सी भी बोला जाता है, संसद की कानून बनाने की शक्ति से संबंधित है। अनुच्छेद 129 ये देखिए उच्च न्यायालयों का एक अभिलेख न्यायालय के रूप में होना बताता है। ठीक है, तो क्योंकि सही पूछा गया है तो डी हमारा आंसर हो जाएगा। तो अभिलेख न्यायालय ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि भाई किस राज्य में कितनी विधानसभा सीटें हैं। तो अगर असम की बात करें तो ये है 126, बिहार की बात करें तो 243 है विधानसभा सीटों की मैं बात कर रही हूँ। छत्तीसगढ़ में ये करीब 90 है और गुजरात में ये 182 है। ठीक है, तो सही हमारा क्या हो जाएगा, छत्तीसगढ़ हो जाएगा। C is the answer. Next question, देखिए दर्रे दिए गए हैं, कौन किसको जोड़ता है ये बताया गया है। आपको क्या करना है, गलत विकल्प का चयन करना है। ठीक है, तो बनीहाल को कांचीगुड़ से जोड़ने वाला दर्रा कौन सा है, ये देखिए बनीहाल दर्रा है। ठीक है, उसके बाद देखिए जोजिला दर्रा ये श्रीनगर को कारगिल और लेह से जोड़ता है, ठीक बात है। पेंसिला दर्रा ये देखिए कश्मीर घाटी को कारगिल से जोड़ता है, सही बात है। पीर पंजाल दर्रा ये जम्मू से श्रीनगर का एक पारंपरिक दर्रा है, क्योंकि गलत बताना है तो ए हमारा आंसर हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रमुख झीलें दी गई हैं, उनकी अवस्थिति दी गई है। ठीक है, आपको सही विकल्प का चयन जो है करना है। जो हाफलांग झील है ये कहाँ पर है, तो ये देखिए असम में है। ठीक है, उसके बाद बात करें अगर उमियम झील की तो ये देखिए मेघालय में है। ठीक है, उसके बाद तसोमंगो झील तो ये दरअसल आपकी सिक्किम में है। गोविंद बल्लभ पंत सागर झील तो ये आपकी यूपी में है। तो सही जो है केवल उमियम झील हो जाएगी जो कि मेघालय में है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कुछ वाटरफॉल्स जलप्रपात दिए गए हैं, आपको जो है कहाँ पर इनकी अवस्थिति इसके बारे में सही विकल्प का चयन करना है। कुंचिकल जलप्रपात ये शिमोगा जिला कर्नाटक में है।
बरेही पानी जलप्रपात तो ये मयूरभंज जिला उड़ीसा में है, ठीक है। नोह कलिकाई जलप्रपात तो ये देखिए पूर्वी खासी हिल्स जिला मेघालय में है। मीनमुट्टी जलप्रपात तो ये वायनाड जिला केरल में है। तो यहाँ से आंसर हमारा सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए महत्वपूर्ण अंतरराष्ट्रीय सीमा रेखाएं यहाँ पर बताई हुई हैं, कौन किसको अलग करती है ये आपको बताना है। तो देखिए इकतीसवीं समानांतर रेखा, ठीक है, ये ईरान और इराक इन दो को अलग करती है। पच्चीसवीं समानांतर रेखा ये मॉरिटानिया और माली को अलग करती है। उसके बाद देखिए बाईसवीं समानांतर रेखा जिनको ट्वेंटी सेकेंड पैरेलल लाइन भी बोलते हैं, ये मिस्र और सूडान को अलग करती है। फिर ट्वेंटियथ पैरेलल लाइन ये देखिए लीबिया और सूडान, सूडान की या आप कह सकते हैं अलग करती है या फिर इनकी अंतरराष्ट्रीय सीमा बनाती है, ठीक है। तो ए आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो देखिए कुछ आपको क्या है जल डमरू मध्य दिए गए हैं, आपको बताना है कि कौन किसको जोड़ता है, ठीक है। तो देखिए पहला पूछा गया है ऑन्टेंट्रो जल डमरू, ये देखिए इटली और अल्बेनिया, तो सही बात है। उत्तरी चैनल आयरलैंड और स्कॉटलैंड, ठीक है। हॉर्मुज जल डमरू ईरान और ओमान, ये भी ठीक है। फ्लोरिडा जल डमरू तो क्यूबा और संयुक्त राज्य अमेरिका, ठीक है, क्योंकि सारे ही ठीक है, तो ई हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। कुछ बांध बताए गए हैं, नदियां बताई गई हैं, आपको गलत विकल्प का चयन करना है। बीसलपुर बांध बनास नदी, सही बात है। कृष्ण राज सागर बांध तो ये देखिए कावेरी नदी पर है, ठीक है। कृष्ण से ये मत समझ लीजिएगा कि कृष्णा नदी, नहीं, ये कावेरी नदी पर है। सरदार सरोवर बांध नर्मदा नदी, ये भी ठीक है। टिहरी बांध भागीरथी नदी, ये भी ठीक है। तो यहाँ से जो आंसर हो जाएगा वो बी हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आपको दिए गए हैं किस नदी पर है ये आपको देखना है, गलत विकल्प का चयन करना है। चिनाब नदी पर Salal hydro electric power plant है, सही बात है। झेलम नदी पर उरी जल विद्युत संयंत्र है, ये भी ठीक है। कोयना नदी पर बाण सागर जल विद्युत संयंत्र नहीं है, ये दरअसल कहाँ पर है, ये सोन नदी पर है, ठीक है। उसके बाद सिलेरू नदी तो Balimela hydro electric power plant है, सही बात है। तो यहाँ से देखिए सी आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस पर्वत शिखर की ऊंचाई सबसे कम है, आपको ये बताना है। अच्छा, कॉमेट की ऊंचाई कितनी है, तो सात हजार सात सौ छप्पन, ठीक है। साल्टेरो कांगड़ी की ऊंचाई तो सात हजार सात सौ बयालीस, ससेर कांगड़ी की ऊंचाई तो सात हजार छह सौ बहत्तर और ममोस्तोंग कांगड़ी तो इसकी सात हजार पांच सौ सोलह मीटर, ठीक है। तो यहाँ से हमें पता चल जाता है यही जो है सबसे छोटा है, डी आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, गलत विकल्प का आपको चयन करना है। कुछ पर्वत शिखर दिए गए हैं, कहाँ पर उनकी अवस्थिति है ये पूछा गया है। तो देखिए गिरनार पर्वत शिखर गुजरात में है, आसान है। पारसनाथ पर्वत शिखर ये कहाँ पर है? ये देखिए झारखंड में है। मुलायनगिरी पर्वत शिखर ये कर्नाटक में है, सही बात है। धूपगढ़ पर्वत शिखर ये मध्य प्रदेश में है, ठीक बात है। बी जो है आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। देखिए अलकनंदा नदी पिंडर नदी से मिलती है, उसको किस रूप में जाना जाता है? इस क्वेश्चन को मैंने पिछली एक वीडियो थी जिसमें मैप के द्वारा भी आपको समझाया था। तो देखिए इसको कर्णप्रयाग के नाम से जाना जाता है, क्योंकि एक भी ऑप्शन हमारा मैच नहीं करता है, तो ई हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी नदी तापी नदी की सहायक नदी नहीं है? तो हम जान लेते हैं कि तापी नदी की सहायक नदियों के नाम क्या-क्या है। वाघुर नदी, आनीर नदी, गिरना नदी और बोरी नदी। तो भीमा कहीं नहीं है, ठीक है, बाकी सबके नाम मैंने बताए हैं आपको। इसके बाद देखिए पूछा है कृष्णा नदी निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर नहीं गुजरती है? तो ये कहाँ कहाँ से होकर बहती है हमें ये पता होना चाहिए। तो महाराष्ट्र, कर्नाटक, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश राज्यों से होकर ये बहती है। तो केरल का नाम नहीं आया है, इसलिए ए आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुछ देश दिए गए हैं, उनकी राजधानियां दी गई हैं, आपको गलत विकल्प का चयन जो है करना है। ठीक है, लुसाका ये राजधानी देखिए मोजाम्बिक की नहीं है, ये जाम्बिया की है। वियतनाम की हनोई है, उज्बेकिस्तान की ताशकंद है और तजाकिस्तान की दुशांबे है। ठीक है, तो यहाँ से ए आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भाई कुछ दिवस दिए गए हैं, उनकी डेट दी गई है, आपको गलत विकल्प का चयन करना है। तो 20 मई विश्व मधुमक्खी दिवस, सही बात है। 29 जुलाई अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस, ये भी ठीक है। विश्व जैव ईंधन दिवस, ये देखिए 10 अगस्त को होता है, ठीक है। उसके बाद 31 अक्टूबर राष्ट्रीय एकता दिवस, तो यहाँ से जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। कुछ लोक नृत्य दिए गए हैं, वो मूलतः किस राज्य से संबंधित है, इसके बारे में आपको देखना है। गलत विकल्प का चयन जो है कीजिएगा। तो देखिए जो आपका ये है बको बखेन, ये बिहार से ही संबंधित है, सही बात है, इंपॉर्टेंट भी है। फिर देखिए दही कला दशावतार, ये महाराष्ट्र से रिलेटेड है, ये भी सही बात है। डोल चोलम ये मणिपुर से रिलेटेड है, ये भी सही बात है, ठीक है। उसके बाद देखिए जो पासी कोंगकी है, ये दरअसल मिजोरम से नहीं, ये अरुणाचल प्रदेश से जो है रिलेटेड है, ठीक है। तो यहाँ पे जो आंसर है वो आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अब की बार लोक संगीत दिए गए हैं, संबंधित राज्य दिए गए हैं, गलत विकल्प का आपको चयन करना है। जा जिन जा, ये कहाँ से संबंधित है? अरुणाचल प्रदेश से।
उसके बाद खोंगजोम परबा, ये मणिपुर से संबंधित है। पनिहारी राजस्थान से रिलेटेड है। पड़वानी देखिए महाराष्ट्र से नहीं, छत्तीसगढ़ से संबंधित है, इसीलिए जो है आपका ये डी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इस बार आपको भारतीय त्योहार और राज्य दिए गए हैं, गलत विकल्प का चयन आपको करना है। तो आंध्र प्रदेश उगादी सही है, मणिपुर चवांकुट ये भी सही है, पूछा भी जा चुका है पेपर में। तेलंगाना बथुकामा ये भी ठीक है, ये भी एग्जाम में पूछा जा चुका है। सिक्किम सागादावा ये भी ठीक है, क्योंकि ये हमारे सभी ठीक है, तो हमारा जो है ई ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सिक्सटी सेवेंथ क्वेश्चन। ठीक है, इस बार क्या है, पूछा गया है कौन से महोत्सव किस मंथ में होते हैं, आपको ये बताना है। भोगोली बिहू महोत्सव ये देखिए जनवरी में होता है। ठीक है, विषु महोत्सव, तो ये जो विषु महोत्सव है ये अप्रैल में होता है, ज्योग्राफी के कॉन्सेप्ट से भी आप इसको निकाल सकते हैं। ओणम महोत्सव ये अगस्त में ही होता है, सही बात है। लद्दाख हार्वेस्ट महोत्सव तो ये देखिए सितंबर में होता है। ठीक है, तो हमारा जो आंसर है वो हो जाएगा सी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। पूछा गया है कौन सी समिति किस चीज से रिलेटेड है, ये आपको बताना है। वाघुल समिति भारत में जो मुद्रा बाजार है, मनी मार्केट है, जो कि शॉर्ट टर्म के लिए होता है, ठीक है, ये इससे रिलेटेड है। वासुदेव समिति, तो ये देखिए एनबीएफसी सेक्टर जो है, यानी कि नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस जो होते हैं, इस सेक्टर में रिफॉर्म से रिलेटेड है, सही बात है। ठीक है, अरुणा सुंदर राजन समिति ये टेलीकॉम सेक्टर रिवाइवल इससे संबंधित है। शिवरामन समिति की अगर बात की जाए तो नाबार्ड की स्टैब्लिशमेंट से संबंधित ये है। ठीक है, तो यहाँ से जो हमारा आंसर हो जाएगा ये बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। कुछ अधिनियम दिए गए हैं और जो उनके सामने है उनकी डेट दी गई है। ठीक है, तो सरकारी प्रतिभूति अधिनियम ये देखिए 2006 होगा। ठीक है, पांच नहीं होगा। धन शोधन निवारण अधिनियम जिसको मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट भी कहते हैं 2002 सही बात है। विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम जिसको फेमा भी बोलते हैं 1999 ये भी ठीक है। चिट फंड अधिनियम 1982 ये भी ठीक है। ठीक है, तो हमारे तीन ठीक हो गए, तो जो आंसर निकल के आएगा ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, कुछ टाइगर रिजर्व्स दिए गए हैं, उनकी स्टेट दी गई है, आपको गलत विकल्प का चयन करना है। तो छत्तीसगढ़ देखिए इंद्रावती टाइगर रिजर्व ठीक है, पलामू बाग जो अभ्यारण्य है झारखंड ठीक है, बांदीपुर बाघ अभ्यारण्य कर्नाटक ये भी ठीक है, कंवाल बाघ अभ्यारण्य तेलंगाना ये भी ठीक है। क्योंकि हमारे यहाँ पर सभी जो दिए गए हैं सही हैं, इसलिए ई आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए कुछ कार्यक्रम, कुछ ऑर्गेनाइजेशंस आपके सामने दी गई इंस्टीट्यूशन और उनका कहाँ पे हेडक्वार्टर है ये जो है आपको बताना है। सही विकल्प का चयन कीजिएगा। तो देखिए विश्व खाद्य कार्यक्रम वर्ल्ड फूड प्रोग्राम ये कहाँ पर है? तो रोम इटली में। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय ये देखिए हेग नीदरलैंड में है, आसान है।
अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन, तो ये मॉन्ट्रियल कनाडा में है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति लुसाने स्विट्जरलैंड में ही है, सही बात है, तो ये डी जो है आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, गलत विकल्प का चयन इस बार आपको करना है। कौन किस रिपोर्ट को पब्लिश करता है, इस चीज से रिलेटेड ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो देखिए जो आपकी रिपोर्ट है विश्व वैश्विक पोषण रिपोर्ट, तो इसको वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन विश्व स्वास्थ्य संगठन पब्लिश करता है, सही बात है। उसके बाद देखिए वैश्विक भ्रष्टाचार रिपोर्ट, तो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के द्वारा पब्लिश की जाती है, ठीक बात है। भ्रष्टाचार बोध सूचकांक, ठीक है, तो ये जो करप्शन परसेप्शन इंडेक्स है ये किसके द्वारा किया जाता है, ये भी देखिए जो आपकी ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल है इसी के द्वारा किया जाता है। फिर वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मक रिपोर्ट, तो ये विश्व आर्थिक मंच के द्वारा किया जाता है, ठीक है। आईएमएफ वाला जो ऑप्शन है ये गलत है, तो सी आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, रेशम का उत्पादन है उसमें प्रथम स्थान पर कौन है, और साथ में तसर जिसे टसर भी कहते हैं इसके उत्पादन में प्रथम स्थान पर कौन है। तो देखिए असम जो है वो इरी रेशम के उत्पादन में फर्स्ट है, और अगर टसर रेशम की बात करें तो झारखंड जो है फर्स्ट है, तो सी हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए पूछा गया है कि उत्पादन में फर्स्ट कौन से राज्य है, तो लहसुन में फर्स्ट है राजस्थान, सही बात है। अदरक में असम है, ये भी ठीक है। अनानास पश्चिम बंगाल फर्स्ट है, ठीक बात है। अगर प्याज की बात करें तो ये मध्य प्रदेश नहीं है, ये महाराष्ट्र है, ठीक है। तो यहीं पे जो है हमारा ये डी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, उत्पादन में प्रथम और देशों के नाम दिए गए हैं, तो बॉक्साइट ऑस्ट्रेलिया फर्स्ट है, सीमेंट चीन फर्स्ट है, कायनाइट की बात करें तो अमेरिका फर्स्ट है, मैंगनीज की बात करें तो दक्षिण अफ्रीका जो है, ठीक है। देखिए रिजर्व कहाँ पे सबसे ज्यादा है वो एक अलग चीज हो जाती है, और उत्पादन प्रोडक्शन कहाँ पे ज्यादा होता है ये अलग चीज हो जाती है। तो जब क्वेश्चन रिजर्व के बारे में पूछा जाए कि भाई बॉक्साइट का सबसे ज्यादा रिजर्व कहाँ मिलता है, तो आंसर में भी अलग हो सकता है, ठीक है। तो हम यहाँ पे उत्पादन की बात कर रहे हैं, तो क्वेश्चन को पढ़ते समय ध्यान दिया कीजिए कि रिजर्व की बात कर रही है या फिर प्रोडक्शन की बात कर रहे हैं, ठीक है। खैर इस क्वेश्चन में ई हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, उत्पादन में प्रथम और राज्य आपको दिए गए हैं, तो देखिए बैराइट आंध्र प्रदेश, सही बात है। क्रोमाइट सबसे ज्यादा कहाँ होता है, ये देखिए उड़ीसा में सबसे ज्यादा होता है। कोयला की बात करें तो ये सबसे ज्यादा छत्तीसगढ़ में होता है, और तांबा देखिए मध्य प्रदेश में। तो यहाँ से जो आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, भारत में स्थित जो रामसर स्थल है उनसे संबंधित आपको चार स्टेटमेंट्स दी गई हैं, गलत विकल्प का चयन यहाँ पर आपको करना है।
वंधवाना आर्द्र भूमि ये गुजरात में है, ठीक बात है। पार्वती आगर पार्वती आगरा बर्ड सेंचुरी ये उत्तर प्रदेश में है, ठीक बात है। रुद्र सागर झील त्रिपुरा में है, ये भी ठीक है। थोल वन्य जीव अभ्यारण्य ये गुजरात में, ठीक है। ऑप्शन ई हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विटामिन दिए गए हैं, उनकी सोर्स दी गई है, आपको गलत विकल्प का चयन करना है। थायमीन कहाँ मिलता है? काजू में, सही बात है। राइबोफ्लेविन ये मशरूम में मिलता है, ठीक बात है। नियासिन अनाज में मिलता है, ये भी बात ठीक है। देखिए ब्रोकली में विटामिन ई नहीं विटामिन सी मिलता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, इसलिए डी हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए विटामिन दिए गए हैं और उनकी कमी से होने वाले जो रोग हैं वो दिए गए हैं, आपको सही विकल्प का चयन करना है। विटामिन ए, ठीक है, इसकी वजह से देखिए होता है हाइपर केराटोसिस, ध्यान रखिएगा। क्या मैंने बोला विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? Hyper keratosis. Vitamin B two की वजह से देखिए आंखों में दर्द होने लगता है। विटामिन बी थ्री की कमी से पेलाग्रा हो जाता है, ठीक है। और विटामिन ई की कमी से जो हेमोलिसिस है ये दरअसल हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ से जो हमारा आंसर है वो कौन सा ठीक हो जाएगा? बी हमारा आंसर ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। 80 पूछा गया है कौन सा विटामिन वसा में घुलनशील है। मैंने आपको बताया था कि चार विटामिन वसा में घुलनशील है, याद कर लीजिएगा। तो फिर जल वाले उसके अलावा होते हैं कौन कौन से? विटामिन ए, विटामिन जो है डी, विटामिन ई और विटामिन की, ये के तीनों ही जो है वसा में घुलनशील है, ठीक है। तो यहाँ से जो हमारा आंसर हो जाएगा कौन सा हो जाएगा? Vitamin A. अच्छा, फिर पूछा कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है, तो उसी से हम निकाल लेंगे। तो देखिए जो हमारा जल में घुलनशील है वो है विटामिन सी, तो जो सी ही है वही हमारा आंसर भी हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए खनिज और उनके सोर्सेज दी गई हैं, आपको सही विकल्प का चयन करना है। कैल्शियम ये सोयाबीन में होता है, सही बात है। सोडियम ये देखिए कद्दू के बीच में मिलता है। आयोडीन दूध से मिलता है और जो फास्फोरस है कृष्णा फल से मिलता है, ठीक है, पैशन फ्रूट भी जिसको बोलते हैं। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर है वो ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। कुछ स्टेटमेंट कुछ फैक्ट दिए गए हैं, आपको गलत विकल्प का चयन करना है। अमाइलेज ये लार में पाया जाता है, सही बात है। मॉल्टेज ये शर्करा मोल्टेज को ग्लूकोज में तोड़ता है, ठीक बात है। ट्रिप्सिन ये प्रोटीन को अमीनो एसिड में तोड़ता है, सही बात है। लैक्टेज ये देखिए छोटी आंत में पाया जाता है, ये भी ठीक है। तो यहाँ से ई जो है हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन है उससे कुछ रिलेटेड फैक्ट दिए गए हैं, आपको गलत का जो है चयन करना है। देखिए टेस्टोस्टेरोन की वजह से मांसपेशियों में वृद्धि होती है, ग्रोथ होती है।
हड्डियां और मांसपेशियां मजबूत होती हैं, स्ट्रेंथन होती हैं, हड्डियों के घनत्व में वृद्धि होती है, बोन टेनेसिटी इंक्रीज होती है, ठीक है। चेहरे के बालों के विकास को नियंत्रित करता है, फेशियल हेयर ग्रोथ को यह कंट्रोल करता है। तो यहाँ पर एक भी जगह देखिए हड्डियों और नसों को, हड्डियों को स्ट्रेंथन करना तो आया है लेकिन नसों को स्ट्रेंथन करना नहीं आया है, तो इसीलिए जो ऑप्शन नंबर बी है ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि यही गलत है, बाकी सब तो ठीक है। इसके बाद देखिए पूछा गया है कौन सा जो लक्षण है वो हाइपोथायरॉयडिज्म का होता है। देखिए थायराइड भी दो तरह का होता है, ठीक है, दोनों के कुछ लक्षण समान होते हैं, कुछ अलग होते हैं। एक की वजह से वेट लॉस होता है, एक की वजह से वेट गेन होता है। तो थोड़ा सा बेसिक डिफरेंस आपको पता होना चाहिए। यहाँ पर हम जो बात कर रहे हैं वो हाइपोथायरॉयडिज्म की बात कर रहे हैं, तो इसके कौन-कौन से लक्षण हैं? देखिए एक तो इसकी वजह से गोइटर, घेंगा हो जाता है, गले में जो है सूजन सी दिखने लगती है, फटीग इसका लक्षण है और कॉन्स्टिपेशन इसका लक्षण है, लेकिन स्वेटिंग इसका लक्षण नहीं है, पसीना आना, तो सी आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट की बात करते हैं, यार्सिनिया पेस्टिस जीवाणु, इसके कारण देखिए कौन सा रोग होता है, यानी कि एक बैक्टीरिया यार्सिनिया पेस्टिस, इसके बारे में आपसे पूछा गया है। तो देखिए जो डी है यानी कि प्लेग है वो इसकी वजह से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, इसमें से जो ऑड वन है वो आपको बताना है, यानी कि चार बीमारियां दी गई हैं, चारों बैक्टीरिया की वजह से दिखाई गई हैं, कोई एक देखिए अलग है। तो जो टिटनेस का जो रोग है वो भी देखिए जीवाणु की वजह से होता है, उसको भी आप फिफ्थ नंबर पे ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर बस ध्यान रखिएगा जो खसरा है, ठीक है, ये जीवाणु की वजह से नहीं होती, तो यही ऑड आउट हो जाएगा, तो इसीलिए यही हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए पूछा है कि जो वेरिसेला जोस्टर वायरस है इसकी वजह से कौन सा रोग होता है, तो देखिए varicella zoster virus chicken pox का कारण बनता है, ए आंसर। नेक्स्ट देखिए और विकल्प का आपको चयन करना है, चार बीमारियां दी गई हैं, चारों के सामने प्रोटोजोआ लिखा गया है, कोई एक जो है इसकी वजह से नहीं होता, तो आसान है, जो डेंगू बुखार है वो डेंगू वायरस की वजह से होता है, है ना, तो यही जो है आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कुछ दिवस आपके सामने दिए गए हैं, वो किस चीज को सेलिब्रेट करने के लिए मनाए जाते हैं ये दिया गया है, गलत विकल्प का आपको चयन करना है। विश्व कैंसर दिवस, वर्ल्ड कैंसर डे 4 फरवरी, ठीक है। विश्व गुर्दा दिवस, वर्ल्ड किडनी डे 10 मार्च, ठीक है। विश्व हीमोफीलिया दिवस, वर्ल्ड हेमोफीलिया डे 17 अप्रैल, ठीक है। विश्व तंबाकू निषेध दिवस, वर्ल्ड नो टबैको डे मई 31, ये भी ठीक है, क्योंकि सारे ही ठीक है, तो ई हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कौन सा लोहे का एक अयस्क नहीं है? तो देखिए लोहे के अयस्क कौन-कौन होते हैं, हेमेटाइट, मैग्नेटाइट और सिडेराइट। जो ये मेलकाइट यहाँ पर दिया गया है ये दरअसल तांबे का एक अयस्क होता है, तो यही आपका आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। विलिस कैरियर ने निम्नलिखित में से किस उपकरण का आविष्कार किया था? और दूसरा पूछा गया है फेलिक्स हॉफमैन ने किस उपकरण का आविष्कार किया था? तो देखिए बहुत जबरदस्त गर्मियाँ आ चुकी हैं और अगर इन गर्मियों में एयर कंडीशनर मिल जाता है तो एक सुकून सा मिल जाता है। तो इससे ध्यान रखिए जो विलिस कैरियर है, अब क्योंकि हम अपने करियर के लिए पढ़ रहे हैं तो गर्मियों में थोड़ा मुश्किल हो जाता है, लेकिन अगर एयर कंडीशनर हो तो हम आराम से पढ़ लेंगे, हमारा करियर बन जाएगा। इससे आप याद रख सकते हैं, it's a very lame trick but still you can remember it. तो देखिए लिखा है जो विलिस कैरियर है इन्होंने एयर कंडीशनर की खोज की थी, ठीक है। उसके बाद जो फेलिक्स हॉफमैन है, ठीक है, इन्होंने क्या है एस्प्रिन की खोज की थी, ठीक है। तो यहाँ से जो आपका ऑप्शन नंबर डी है ये राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 92, सही विकल्प का आपको चयन करना है, ठीक है। किसने किसकी खोज की थी? एक्सरे, तो देखिए विलहेम रॉन्टजेन, ठीक है। विकास का सिद्धांत इसको कौन लेकर आए थे? तो विकास का सिद्धांत चार्ल्स डार्विन, ठीक है, तो आसान है, पता ही है। थर्मामीटर गैलीलियो, ये ठीक है। उसके बाद देखिए विटामिन के है ना, तो आप इसका कौन सा हो जाएगा? हेनरिक डैम हो जाएगा। तो यहाँ से हम अपना आंसर निकाल लेते हैं, क्योंकि देखिए चारों में से केवल कौन सा सही है? थर्मामीटर ठीक है, क्योंकि एक्सरे का मैंने आपको बताया कौन है, विलियम रॉयटजन। विकास का सिद्धांत कौन है? Charles Darwin. विटामिन के तो देखिए हेनरिक डैम। तो हमारा जो आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ठीक है, सही विकल्प का चयन आपको करना है, ठीक है। एक एक करके देखते हैं ध्यान से। क्लोरोफॉर्म तो जेम्स यंग सिम्पसन, ये बिल्कुल ठीक है। उसके बाद क्लोरीन की अगर बात करें तो जो कार्ल विलहेम शीले हैं वो इससे संबंधित है। हाइड्रोजन की बात करें तो हेनरी कैवेंडिश ये हो जाएगा, और ऑक्सीजन की बात करें तो जोसेफ प्रिस्टले, ठीक है। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, देखिए क्राउन कांच, इसकी संरचना में किसका उपयोग नहीं किया जाता है? तो हमें पता होना चाहिए कि क्राउन कांच की जो स्ट्रक्चर है उसमें किस किस का उपयोग किया जाता है। तो पहला है पोटेशियम ऑक्साइड, दूसरा है बेरियम ऑक्साइड और तीसरा है सिलिका। फिर पूछा गया प्रयोगशाला के उपकरण बनाने में कौन से कांच का उपयोग होता है, तो उसका नाम होता है पायरेक्स कांच। इन दोनों सूचनाओं के आधार पर ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पॉलीमर दिया गया है, उनका यूज दिया गया है, आपको गलत विकल्प का चयन करना है। टेरिलीन पॉलीमर कपड़ा बनाने में यूज होता है, ठीक बात है। ग्लिप्टल पॉलीमर अगेन कपड़ा बनाने में यूज होता है, ठीक है। नॉयलॉन सिक्स पॉलीमर तो कपड़ा बनाने में यूज होता है, ये भी ठीक है। बैकेलाइट पॉलीमर तो देखिए इसका कपड़ा बनाने में यूज नहीं होता, यानी कि फैब्रिक्स में इसका कोई यूज नहीं है। प्लास्टिक के स्विच, मग, बाल्टी, इस तरह की जो चीजें होती है उसमें बैकलाइट पॉलीमर यूज किया जाता है। डी आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, गलत विकल्प का आपको जो है चयन करना है, ठीक है। तो देखिए बेल मेटल, तांबा और टिन, सही बात है। स्टेनलेस स्टील, लोहा, क्रोमियम और निकल तीनों इंपॉर्टेंट है।
काइन मेटल, तांबा और निकल, ये भी ठीक है। सोल्डर मेटल जो होती है, टिन और लेड, क्योंकि सारे ही आपके ठीक है तो ई आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। मिश्र धातु दी गई है और उनके उपयोग आपके सामने दिए गए हैं, सही विकल्प का आपको चयन करना है। पीतल एक संगीत वाद्य यंत्र में इसका यूज होता है, सही बात है। कांस्य, कांस्य की बात की जाए तो समुद्री फिटिंग, मराइन फिटिंग में इसका यूज होता है। स्टर्लिंग सिल्वर तो ये देखिए चिकित्सा उपकरणों में काम आती है। सोल्डर मेटल जो होती है विद्युत तार में काम आती है। यहाँ से जो ऑप्शन नंबर ए है वो सही आंसर हो जाएगा। फिर देखिए सामान्य नाम दिए गए हैं, उनके रासायनिक नाम दिए गए हैं, आपको सही विकल्प का चयन करना है। पायरीन को देखिए कार्बन टेट्राक्लोराइड बोला जाता है। टीयर गैस को क्लोरोपिक्रिन बोला जाता है, ठीक है। वही जो व्हाइट विट्रियल है, ठीक है, इसको जिंक सल्फेट बोला जाता है। और जो फॉस्जीन है ये कार्बोक्सिल क्लोराइड हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से जो आपका आंसर है ये हो जाएगा बी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। 99 पूछा गया है कि कौन सी गैस प्रोड्यूसर गैस में सबसे अधिक मात्रा में पाई जाती है और कौन सी जो है सबसे कम मात्रा में पाई जाती है। देखिए प्रोड्यूसर गैस का परसेंटेज स्ट्रक्चर क्या होता है ये हम जान लेते हैं। तो कार्बन डाइऑक्साइड लगभग तीन परसेंट मिलती है। वहीं हाइड्रोजन गैस की अगर मैं बात करूं तो ये लगभग 10 से 15 परसेंट तक मिलती है, ठीक है। अगर कार्बन मोनोऑक्साइड की बात करूं तो ये लगभग 22 से 30 परसेंट तक इसके अंदर होती है। नाइट्रोजन गैस का जो रेशियो होता है वो इसके अंदर लगभग 50 से 55 परसेंट तक होता है। अब यहाँ से देखिए सबसे ज्यादा मिलती है कौन सी, नाइट्रोजन, और सबसे कम कौन सी मिलती है तो कार्बन डाइऑक्साइड। तो जो आपका आंसर है वो निकलना आसान हो जाएगा, कौन सा हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए कौन से पदार्थ का पीएच आप अगर बताएं तो उसके आधार पर आप कह सकते हैं कि ये प्रकृति में अम्लीय यानी कि जो क्या है एसिडिक इन नेचर नहीं है। कॉफी का पीएच मान कितना होता है, लगभग साढ़े चार से साढ़े पांच। बियर के पीएच मान की बात की जाए तो ये चार से पांच होता है। वाइन जो है 2.8 से 3.8 तक होता है। आंसू देखिए 7.4 इसका पीएच मान होता है। अगर मान लीजिए ये एक स्केल है जहां पर बीच में है, इस तरफ जितनी चीजें जाती हैं मोर देन सेवन जो होती चली जाती है, ये देखिए आपकी क्या हो जाती है, बेसिक हो जाती है। और जो इधर जाती है ये क्या हो जाती है आपकी एसिडिक हो जाती है। तो क्योंकि आंसू 7.4 है तो ये क्या हो जाएगा, बेसिक की तरफ चला जाएगा, एसिडिक नहीं रहेगा। डी आपका आंसर जो है हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, करंट अफेयर से क्वेश्चन है। भारत और किसके बीच एक संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास है ना, काजिंद 21 31 अगस्त से 11 सितंबर 2021 तक जो है आयोजित किया गया था। तो देखिए जो भारत है और कजाकिस्तान है, इनके बीच में एक जो है अभ्यास हुआ जिसका नाम है काजिंद 21 और इसका जो है संस्करण था पांचवा। ठीक है, तो यहाँ से जो आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि कौन सी ई कॉमर्स कंपनी ने हाल ही में एक 12% क्लब ऐप लॉन्च किया गया है और इस ऐप की मदद से जो उपभोक्ता है, कंज्यूमर क्या करेंगे, वो निवेश कर पाएंगे और साथ में 12% वार्षिक ब्याज अर्जित करने की भी उनको फैसिलिटी इसमें मिलेगी और समान दर पर उधार भी लेने की जो है अनुमति मिलेगी। तो ये जो किया गया है देखिए भारत पे के द्वारा किया गया है, क्योंकि नहीं दिया गया है तो ऑप्शन नंबर ई हमारा आंसर हो जाएगा। फिर देखिए पूछा है कि जो केंद्र सरकार है उन्होंने हाल ही में जो भारतीय बैंक संघ है, इंडियन बैंक क्या है आपका यूनियन है या एसोसिएशन है, उसके द्वारा जो परिवार पेंशन, फैमिली पेंशन को जो आपका अंतिम आहरित वेतन था, यानी कि जो लास्ट रिसीव्ड सैलरी थी, उसके कितने परसेंट तक बढ़ाने को मंजूरी दे दी है? तो देखिए ये 30% तक बढ़ाने की मंजूरी मिल गई है। नेक्स्ट करते हैं, पूछा गया है कि दुनिया के बड़े और सबसे ऊंचे ऑब्जर्वर व्हील का अनावरण 21 अक्टूबर 2021 को किया गया था। ठीक है, कहाँ किया गया? तो ये किया गया दुबई, संयुक्त अरब अमीरात में। फिर देखिए सुजलम अभियान शुरू किया गया, कौन सी मिनिस्ट्री ने किया है? जल शक्ति मंत्रालय ने किया है। तो डी आपका आंसर जो है हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, किस राज्य सरकार ने हाल ही में प्रतिष्ठित श्री बसवा अंतरराष्ट्रीय पुरस्कार के लिए बालकी हीरे मठ के वरिष्ठ जो थे दृष्टा श्री बसवलिंगा पट्टादेवरू, इनको चुना है? तो कौन सी राज्य सरकार है? वो है, है कर्नाटक सरकार। ठीक है, फिर पूछा है कॉमेडियन सीन लॉक का हाल ही में निधन हो गया, वो कहाँ से रिलेटेड थे? वो ब्रिटिश कॉमेडियन थे। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पूछा गया है कि किस राज्य ने हाल ही में वाचुआ महोत्सव 2021 मनाया है? तो ये देखिए असम में सेलिब्रेट किया गया। फिर पूछा गया है कि हाल ही में सहकारिता मंत्रालय के नए संयुक्त सचिव, ठीक है, joint secretary of ministry of cooperation किसको नियुक्त किया गया है? तो यह है अभय कुमार सिंह। तो यहाँ से जो हमारा आंसर है वो हो जाएगा option number C. Next question की बात करते हैं कि सेफ सिटीज इंडेक्स 2021, इससे रिलेटेड जो है तथ्य दिए गए हैं, आपको गलत विकल्प चयन करना है। पहली रैंक कोपेनहेगन को मिली, सही बात है। दूसरी रैंक देखिए टोरंटो को मिली, 48वीं रैंक जो है नई दिल्ली को मिली और 50वीं रैंक देखिए मुंबई को मिली। ठीक है, तो आंसर आपका कौन सा हो जाएगा? बी हो जाएगा, क्योंकि दूसरी रैंक किसको मिली है? टोरंटो को।
फिर 108वां क्वेश्चन है, विश्व आर्थिक मंच जिसको वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम भी कहते हैं, उनका जो वार्षिक सतत विकास प्रभाव शिखर सम्मेलन है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट इम्पैक्ट समिट है, वो कहाँ पर देखिए आयोजित किया जाएगा? ठीक है, तो देखिए जिनेवा स्विट्जरलैंड में ये आयोजित हुआ था, ओके, और ये कब से कब तक हुआ? ये 20 से 30 सितंबर तक चला था। ठीक है, इसके बाद पूछा गया है कि किस महीने आयोजित किया जाएगा, तो सितंबर मैंने आपको बता दिया, और कहाँ आयोजित किया जाएगा, तो जिनेवा स्विट्जरलैंड। तो आंसर की बात करें तो डी हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई विकास बैंक और भारत सरकार ने हाल ही में जो बैंगलोर में मेट्रो रेल नेटवर्क है उसके विस्तार के लिए कितने रुपए के ऋण के जो एग्रीमेंट है उस पर साइन किए हैं, तो 500 million dollar, A option. Next question की बात करते हैं, ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम इंडेक्स 2021, इसमें भारत की रैंक कौन सी आई है? तो देखिए जो ये इंडेक्स है इसमें भारत की जो है 20वें रैंक आई है, डी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि न्यूज़ लेटर प्लेटफॉर्म बुलेटिन ये किसने लॉन्च किया है, और पूछा गया अंटार्कटिका में हाल ही में रिकॉर्ड तापमान कितना दर्ज किया गया है। तो ये देखिए न्यूज़ लेटर प्लेटफॉर्म बुलेटिन ये तो फेसबुक ने लॉन्च किया है, और अंटार्कटिका में एक रिकॉर्ड टेम्परेचर जो दर्ज किया गया है ये आपका है 18.3 डिग्री सेल्सियस। ठीक है, तो जो आपका आंसर है वो कौन सा हो जाएगा, सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए हाल ही में भारतीय वायुसेना को आकाश मिसाइलों के निर्माण और आपूर्ति के लिए रक्षा मंत्रालय के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। किस एजेंसी ने हस्ताक्षर किए उसका नाम आपको बताना है, और इस समझौते की कुल लागत क्या है ये आपको बताना है। तो देखिए भारत डायनामिक्स लिमिटेड उसने आकाश मिसाइल के निर्माण और आपूर्ति के लिए समझौते पर साइन किया है। समझौते की जो कुल कीमत है लगभग 499 करोड़ सरकार के द्वारा बताई जा रही है। तो देखिए ई जो है आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जेला अवांट गार्डे हाल ही में स्क्रिप्स नेशनल स्पेलिंग बी 2021 प्रतियोगिता इन्होंने जीती है। वो देखिए कौन से अमेरिकी राज्य में रहती है ये आपको बताना है। तो लुइजियाना के न्यू ऑरलियंस की रहने वाली जेला अवांट गार्डे है। ठीक है, तो यहाँ से जो आपका आंसर हो जाएगा लुइजियाना हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पूछा गया है विनय प्रकाश को हाल ही में भारत के लिए निम्नलिखित में से किस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का नया सिवासी निवासी शिकायत अधिकारी यानी कि जो आपका रेजिडेंट ग्रीवियंस ऑफिसर होता है, है ना, वो कौन से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ने नियुक्त किया है, किसको, विनय प्रकाश को। तो ये देखिए ट्विटर ने किया है। ठीक है, डी आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि भारत के निम्नलिखित में से किस शहर के हंगर कार्यकर्ता सैयद उस्मान अजहर मकसूसी को कॉमनवेल्थ पॉइंट्स ऑफ लाइट पुरस्कार से जो है नवाजा गया है।
तो ये हैदराबाद के हैं, ठीक है, नाम ध्यान रखिएगा, सैयद उस्मान अजहर मखसूनी। कौन सा पुरस्कार मिला है? Commonwealth points of Lloyd, C इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अबी अहमद, इनको किस देश का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? तो इथोपिया का। पूछा गया किस देश ने कोपा अमेरिका 2021 खिताब जीता है? अर्जेंटीना ने। तो यहाँ से जो आपका आंसर है वो हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, प्रकाश जावड़ेकर ने हाल ही में निम्नलिखित में से किस शहर में नटरेक्स हाई स्पीड ट्रैक जो है इसका उद्घाटन किया है? तो ये देखिए इंदौर में किया है। मैंने आपको पहले भी बताया था इंदौर में काफी डेवलपमेंट की जो गतिविधियां चल रही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसकी ग्रे लिस्ट में किसको जो है शामिल किया गया है, ठीक है, कौन सा वो देश है? तो देखिए इसका नाम है फिलीपींस, ठीक है। कई बार पाकिस्तान का नाम देके आपको फंसाया जा सकता है ऑप्शन में, लेकिन हाल ही में देखिए फिलीपींस को किया गया है, पाकिस्तान तो काफी लंबे टाइम से है। फिर देखिए पूछा गया है कौन सी अंतरिक्ष एजेंसी दुनिया के पहले शारीरिक रूप से अक्षम अंतरिक्ष यात्री को नियुक्त करने और लॉन्च करने के लिए तैयार है। अपने आप में बहुत शानदार पहल है, हम सबको अप्रिशिएट करना चाहिए। तो देखिए यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी, तो यहाँ से अगर हम आंसर निकालेंगे तो ए हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि देखिए सरकारी स्कूलों में मूलभूत शिक्षा को बदलने के लिए एक सपोर्टिंग आंध्र लर्निंग ट्रांसफॉर्मेशन कार्यक्रम शुरू किया गया है। किस राज्य के द्वारा? नाम से ही पता चल रहा है आंध्र लर्निंग ट्रांसफॉर्मेशन कार्यक्रम है, तो आंध्र प्रदेश के द्वारा। विश्व बैंक ने इसके लिए कितने ऋण को मंजूरी दे दी है? तो 250 मिलियन डॉलर को। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, 120 पूछा गया है प्रवीण सिन्हा को हाल ही में किस एजेंसी का विशेष निदेशक, ठीक है, क्या बोलते हैं इसको, स्पेशल डायरेक्टर नियुक्त किया गया है। तो देखिए कोई और एजेंसी नहीं है, सीबीआई केंद्रीय जांच ब्यूरो ही है वो। फिर पूछा गया है किस देश की राजधानी अशगाबात को विदेशी कामगारों के लिए दुनिया में एक सबसे महंगा शहर, जो मोस्ट एक्सपेंसिव सिटी है फॉरेन वर्कर्स के लिए, वो घोषित किया गया है। तो देखिए तुर्कमेनिस्तान की राजधानी है, ठीक है, तो यहाँ से जो आपका आंसर है ये हो जाएगा ई, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पूछा गया है आर के सबरवाल को हाल ही में किस देश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार the order of polar star से सम्मानित किया गया है? तो ये देखिए मंगोलिया, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में रेबीज से मुक्त होने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो ये है गोवा। फिर पूछा गया है लेखक इमानुएल कैरेरर, इनको हाल ही में Spanish princess of Asturias literature award हेतु सम्मानित किया गया है। ये लेखक कहाँ के हैं? तो देखिए फ्रांसीसी ये लेखक है, ठीक है, तो यहाँ से जो हमारा आंसर हो जाएगा वो डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, इंडिया रेटिंग्स एंड रिसर्च ने हाल ही में वित्तीय वर्ष 21-22 के लिए भारत की जो सकल घरेलू उत्पाद विकास दर है, ठीक है, जीडीपी की जो ग्रोथ रेट है, उसको कितने प्रतिशत रहने का अनुमान जो है लगाया है, तो 9.6 परसेंट, ठीक है, ये इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि निम्नलिखित में से किन दो देशों ने हाल ही में संयुक्त रूप से टैक्स इंस्पेक्टर विदाउट बॉर्डर्स इसको जो है शुरू किया है, ये क्या है भारत भूटान ने, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूर्बन मिशन केंद्र प्रायोजित एक योजना है, इसमें बिहार राज्य सरकार कितने प्रतिशत राशि खर्च करती है? तो देखिए 40 परसेंट राशि बिहार सरकार के द्वारा खर्च की जाती है। और इस योजना के तहत बिहार राज्य के कितने क्लस्टरों की पहचान की गई है? तो 11 क्लस्टरों की पहचान जो है की गई है। बी हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, गया में एक विष्णुपद मंदिर है, उनके सामने फल्गु नदी बहती है, उस नदी में पूरे साल जल उपलब्ध रहे इसके लिए एक योजना का कार्यान्वयन किया जा रहा है। आपको बताना है कितने करोड़ रुपए की वो योजना है और कब तक उसको पूरा करने का लक्ष्य जो है रखा गया है। तो देखिए दो करोड़ रुपए की ये योजना है और अक्टूबर 2023 तक पूरा होने का लक्ष्य जो है रखा गया है। तो ए यहाँ से हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, महानंदा बाढ़ प्रबंधन योजना, इसके दूसरे चरण के अंतर्गत चार जिलों में सात सौ बानवे करोड़ रुपए की लागत से तटबंध निर्माण का कार्य किया जाएगा। आपको बताना कौन सा जिला इसके अंतर्गत नहीं आता। देखिए इसके अंतर्गत कौन-कौन से जिले आते हैं मैं आपको बता देती हूँ, कटिहार, पूर्णिया, किशनगंज और अररिया। ये देखिए सात सौ बानवे करोड़ रुपए की एक योजना है जिसमें तटबंध निर्माण किया जाएगा। इस योजना का क्या नाम है? महानंदा बाढ़ प्रबंधन योजना, इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर देखिए सभी इंक्लूड हो गए, तो ये हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बिहार बजट में देखिए बिहार के किस जिले में एक खेल विश्वविद्यालय स्थापित करने की घोषणा की गई है? तो यह है बिहार का राजगीर जिला, ठीक है, और ये कहाँ पे है? नालंदा जिले में है, तो सी हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जिले के मनिहारी में स्थित गोगाबील को बिहार राज्य का पहला सामुदायिक और संरक्षित रिजर्व जो है घोषित किया गया है। क्या घोषित किया गया? First community and protected reserve of Bihar state. कहाँ पे है ये? ये देखिए कटिहार जिले में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जननायक कर्पूरी ठाकुर छात्रावास योजना के अंतर्गत छह जिलों में छात्रावास निर्माण कार्य कार्यान्वित किया जा रहा है। कौन सा जिला इस योजना से संबंधित नहीं है, आपको ये बताना है। तो देखिए जो ये योजना है ना, इसके अंदर छह ज़िले हैं, मैं आपको नाम बता देती हूँ। एक का नाम है लखीर लखीर सराय, समस्तीपुर, दरभंगा, खगड़िया, सिवान और वैशाली, ठीक है। तो इसमें देखिए जननायक कर्पूरी ठाकुर छात्रावास योजना के तहत करीब 26 करोड़ रुपए की लागत से छात्रावास निर्माण कार्य जो है किया जा रहा है। तो बी मधेपुर इसमें नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना, इसके अंतर्गत 2020-21 में लगभग 1.05 लाख परिवारों को कितने रुपए की दर से भुगतान किया गया? तो देखिए पाँच हजार रुपए इसमें दिए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। मुख्यमंत्री भिक्षावृत्ति निवारण योजना के तहत पाँच जिलों में वृद्धजनों के पुनर्वास के लिए वृद्धाश्रम चलाए जा रहे हैं। कौन सा जिला इससे संबंधित नहीं है? दरअसल जो मुख्यमंत्री भिक्षावृत्ति निवारण योजना है, इसके तहत पाँच जिलों में वृद्धजनों के लिए पुनर्वास वृद्धाश्रम चलाए जा रहे हैं। कौन कौन से वो पाँच जिले हैं? पटना, रोहतास, पूर्णिया, भागलपुर और पश्चिम चंपारण। तो हमारा जो आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? सीतामढ़ी, ये नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है परिवरिश योजना से रिलेटेड पूछा गया है, ये जो परिवरिश योजना है हर साल कितने बच्चे इससे लाभान्वित होते हैं? तो देखिए गवर्नमेंट का एक डाटा है कि लगभग बारह हजार तीन सौ पिचानवे बच्चे इससे जो है बेनिफिट हुए हैं। फिर पूछा गया है पटना जिले में आ, कितने सीएनजी सेंटर जो है स्थापित किए गए? तो चार सीएनजी ईंधन सेंटरों की जो है स्थापना की गई है। डी यहाँ से आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए बिहार राज्य के कुल 10 जिलों में नए चिकित्सा महाविद्यालय और अस्पतालों के निर्माण को मंजूरी दी गई है। देखिए आज ही मैंने एक फैक्ट पढ़ा है कि यूपी में सबसे ज्यादा मेडिकल कॉलेजेस हो गए हैं, कुछ इस तरह की न्यूज दी गई थी। यहाँ पे पूछा गया है कि बिहार के टोटल 10 जिले ऐसे हैं जहाँ नए चिकित्सा महाविद्यालय और अस्पतालों के निर्माण को मंजूरी दी गई है। पूछा गया है कौन सा जिला इससे संबंधित नहीं है। अच्छा, ये जो मंजूरी दी गई है ये बिहार का जो बजट था 21-22 का, इसके तहत दी गई थी। 10 जिलों के नाम बड़े ध्यान से सुन लेते हैं। वैशाली, बेगूसराय, सीतामढ़ी, मधुबनी, जमुई, सिवान, बक्सर, पूर्णिया, सारण और समस्तीपुर। ठीक है, तो यहाँ से 134 का कौन सा आंसर? डी, सहरसा नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। बोधगया में कितने करोड़ रुपए की लागत से एक महाबोधि सांस्कृतिक केंद्र की जो है स्थापना की जा रही है? इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। आपको कम से कम ये पता हो कि महाबोधि सांस्कृतिक केंद्र की स्थापना कहाँ की जा रही है, तो बोधगया में। कितनी लागत से? तो 145 करोड़ रुपए की लागत से।
फिर पूछा गया है दरभंगा में कितने करोड़ की लागत से तारामंडल का निर्माण कार्य जो है चल रहा है, तो एक करोड़ रुपए। तो यहाँ से ऑप्शन जो है बी हो जाएगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बिहार में सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिले का नाम आपको बताना है। साथ ही बिहार में सबसे ज्यादा जनसंख्या घनत्व वाला जिला भी आपको बताना है। तो देखिए जो बिहार है हाईएस्ट सेक्स रेशो कहाँ पर है, तो ये देखिए है आपका गोपालगंज में, इसमें 1021 ये इतना है। और अगर सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व की बात की जाए तो ये शिवहर है, कितना है आपका 1880 है। ठीक है, तो यहाँ से जो आपका आंसर है वो कौन सा हो जाएगा, ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सही विकल्प का चयन आपको करना है। सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला तो ये देखिए पटना है। सबसे कम जनसंख्या वाला जिला तो ये शेखपुरा है। सर्वाधिक दशकीय वृद्धि वाला जिला तो ये देखिए मधेपुरा है। सबसे कम दशकीय वृद्धि वाला जिला तो ये गोपालगंज है, ये ठीक है, यही हमारा आंसर भी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, गलत विकल्प का आपको चयन करना है। ठीक है, तो सिंहेश्वर मेला मधेपुर में होता है, सही बात है। मंदार मेला बांका, ये भी ठीक है। जानकी नवमी मेला तो ये देखिए सीतामढ़ी है ना, सीतागढ़ी में होता है, समस्तीपुर गलत हो जाएगा। सौराष्ट्र मेला ये मधुबनी में ही होता है, तो आंसर कौन सा हो जाएगा, सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, गलत विकल्प का चयन करना है। कुछ नदियां दी गई हैं, उनके उद्गम स्थल आपको दिए गए हैं। बागमती का उद्गम स्थल हिमालय की महाबला श्रेणी है, सही बात है, कहाँ पर, नेपाल में। कमला नदी, ठीक है, आ, मैंने सॉरी आपको जो है बताया था कौन सा, बागमती नदी, ठीक है, और टिक मैंने ऊपर लगा दिया था, तो बागमती नदी ये ठीक है, कमला नदी ये भी ठीक है, महानंदा नदी तो ये भी ठीक है। फल्गु नदी जो है वो उत्तरी छोटा नागपुर का पठार यहाँ से जो है उद्गमित होती है, तो ये गलत हो जाएगा और यही हमारा जो है ए आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पूछा गया है कि निम्नलिखित में से सही विकल्प का आपको चयन करना है। ठीक है, कस्बे या शहर और नदियां जो है दी गई हैं। तो मुजफ्फरपुर ये देखिए सरयू नहीं गंडक नदी पर है, ध्यान रखिएगा। भागलपुर ये कहाँ पर है, गंगा नदी पर है। गया फल्गु नदी सही बात है। छपरा देखिए सरयू नदी पर है। ठीक है, तो क्योंकि आपसे सही विकल्प पूछा गया है तो सी आपका आंसर हो जाएगा। अब देखिए टेंथ जो है मैथ्स के क्वेश्चन है, मैं इनके आपको आंसर बता देती हूँ, आप सॉल्व इनको जरूर करिएगा। ठीक है, तो जो हमारा क्वेश्चन नंबर है 141, ठीक है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, सी हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है 142, तो आंसर आपका हो जाएगा 34 यानी कि डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं थर्टी थ्री, वन फोर्टी थ्री, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका बी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं 44, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए यानी कि 10। 145 की अगर बात करें तो आंसर हो जाएगा इसका डी। इसके बाद 146 की बात करें तो आंसर हो जाएगा बी।
147 क्वेश्चन आंसर हो जाएगा ए, ठीक है। उसके बाद 148 क्वेश्चन, इसका आंसर हो जाएगा सी, 35 किलोमीटर पर घंटा। इसके बाद 149 क्वेश्चन, तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा डी। और एंड में देखिए हमारा लास्ट वाला क्वेश्चन, इसका जो आंसर है चार सौ पचास रुपए, यानी कि आंसर बी हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए हमारा आज का वीडियो डिस्कशन समाप्त होता है। मुझे उम्मीद है कि बहुत सारे फैक्ट्स आपको रिमेम्बर रखने में मदद मिलेगी और ज़्यादा से ज़्यादा पेपर को सॉल्व कीजिए, इस तरह के डिस्कशन वीडियो देखिए, रिवाइज कीजिए। ऐसा करने से पेपर निकलने में आपको बहुत ही ज़्यादा मदद मिलेगी। अंत में मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इसको लाइक कीजिएगा, इनको अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। बहुत जल्दी मैं आपसे मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ। अभी के लिए नमस्कार।